बच्चों, आपको एक अपडेट देने जा रहा हूं। अभी EDUCATION MINISTER mister Dharmendra Pradhan ji live थे, उन्होंने क्या-क्या बातें बताई नीट से रिलेटेड, और उन सभी बातों को मैं 5 मिनट में बता देता हूं आपको, क्योंकि उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बताया है ज्यादा कि बहुत लंबा वीडियो जाए। 5 से 7 मिनट में मैं सारी बातें आपको बता देता हूं जो प्रेस कॉन्फ्रेंस में धर्मेंद्र प्रधान जी ने प्रेस को बताई, आप लोगों को बताई, हम लोगों को बताई। सबसे पहली बात उन्होंने बताई है कि बच्चों के फ्यूचर के साथ हम किसी भी तरह का कंप्रोमाइज नहीं करेंगे। उनका कहना यह है कि यदि कोई ऐसी बात होगी जो बच्चों के हित में नहीं होगी, जिसमें बच्चों का फ्यूचर आ रहा होगा, उसमें हम कड़ा रुख अप्लाई करेंगे। जो जो उन्होंने कहा है वो मैं कह रहा हूं, अपने शब्द नहीं है। दूसरी बात जो स्पेसिफिक बात है, इंपॉर्टेंट बात है, वो ये है, उनका कहना है कि जो इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई है उसके बेसिस पे पटना के कुछ स्पेसिफिक रीजन में पेपर आउट का मामला आया है। ये लैंग्वेज उनकी है, इसको आप लोग जरा अच्छे से ध्यान दीजिएगा। मिनिस्टर साहब की जो लैंग्वेज है कि ओनली स्पेसिफिक रीजन, कुछ स्पेसिफिक रीजन में पेपर लीक का मामला आया है। शुरुआती जांच में उन्होंने कहा है, शुरुआती जांच में हो सकता है आगे क्या होगा पता नहीं है, ठीक है। पटना पुलिस और nta मतलब भारत सरकार आपस में इन विषयों पे लगातार बात कर रही है। अगला उन्होंने जो पॉइंट बताया है वो ये कि यदि nta के ऑफिसर इन चीजों में शामिल हैं तो उन पर कड़ा एक्शन होगा, उनको सजा मिलेगी, उनको सजा मिलेगी। तीसरा मेन पॉइंट ये है। और सबसे इंपॉर्टेंट चौथा मेन पॉइंट है वो फ्यूचर के लिए है। उन्होंने एक हाई लेवल कमेटी बनाई है। हाई लेवल कमेटी बनाएंगे, बनाई नहीं है, बनाएंगे। हाई लेवल एक कमेटी बनाएंगे जिसमें एकेडमिक के लोग भी होंगे, जिसमें साइबर क्राइम के लोग भी होंगे, जिसमें बड़े-बड़े अधिकारी भी होंगे, जिसमें ऑपरेशन को करने के मतलब पेपर कंडक्ट कराने के लिए जो अधिकारी लगते हैं वो भी होंगे। उस कमीशन में सिक्योरिटी के भी लोग होंगे। तो उस कमीशन, उस कमेटी का काम होगा अपनी रिपोर्ट में यह बताना कि nta के स्ट्रक्चर में क्या सुधार किया जाए, nta की कार्य प्रणाली मतलब ऑपरेशन में क्या सुधार किए जाए, एग्जाम कैसे कंडक्ट कराया जाए, मतलब ऑफलाइन कराया जाए या ऑनलाइन कराया जाए, ठीक है, जीरो एरर के साथ कराया जाए, और यदि ऑनलाइन या ऑफलाइन होता है तो पेपर की सिक्योरिटी कैसे फिक्स की जाए, जैसे बच्चों के फ्यूचर के साथ क्या हो, खिलवाड़ ना होने पाए। उस तरह की हाई लेवल की कमेटी बनाने की बात की गई है। उसके सदस्य कौन होंगे कौन नहीं होंगे अभी नहीं पता है, मगर यह जरूर बताया है कि वो हाई लेवल मतलब सिक्योरिटी के लोग होंगे, एकेडमिक के लोग होंगे, एकेडमिक ऑपरेशन के लोग होंगे, स्ट्रक्चर बनाने वाले बड़े-बड़े ऑफिसर होंगे, ठीक है, ये सारे लोग उस कमेटी में शामिल होंगे। फिर किसी ने नेट यूजीसी, नेट यूजीसी एक पेपर होता है जो प्रोफेसर बनने के लिए कंडक्ट कराया जाता है, कंडक्ट कराया जाता है यूजीसी नेट, उसका पेपर अट्ठाईस, ए, अठारह जून को था, उससे पहले वो कैंसिल कर दिया गया nta के थ्रू। क्यों? क्योंकि पेपर लीक का कुछ उनको इशू लगा, वो डार्क नेट में उनको इशू मिला था, इसलिए उन्होंने पेपर क्या किया था, रद्द कर दिया था। उसकी इंफॉर्मेशन उन्होंने दी। बस मोटी मोटी ये बातें पूरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताई गई है, जो मैंने आपको पांच मिनट में बता दिया है। तो ऐसी कोई बहुत लंबी चौड़ी बात नहीं है जिसपे आपको फोकस करना है। ये फ्यूचर वाले बच्चों के लिए अच्छा है कि हाई लेवल की कमेटी बनेगी जो nta के स्ट्रक्चर को चेंज करेगी, ये उनके लिए अच्छा है। ये फ्यूचर वाले बच्चों के लिए अच्छा है कि जिन्होंने पेपर आउट किया है, nta के अधिकारी मिले जरूर होंगे, नहीं तो पेपर कैसे आउट होगा, लीक होगा, तो उनको भी कड़ी सजा मिलेगी, ये उनके, उनके लिए अच्छा है, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन मोटी मोटी आज की press conference में अभी अभी, ठीक है, मिनिस्टर धर्मेंद्र प्रधान जी ने हम लोगों को मतलब सबको बताया है, ठीक है बच्चों। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि आप पढ़ाई करते रहें, जो भी कुछ होगा दो चार मिनट के अपडेट में मैं आपको बताता रहूंगा। उसके लिए घंटों ना आप बर्बाद करें ना हम बर्बाद करें। आपका समय बहुत कीमती है क्योंकि 2025 का पेपर सामने है, या 8 जुलाई को मान लो रिजल्ट इस तरह से आता है कि रीनीट होगा तो वो भी आपके सामने है। तो आप लोग पढ़ाई करते रहें, पूरी ताकत के साथ पढ़ाई करते रहें। 4 से 5 मिनट में मैं हर सारी बातें जो भी प्रेस कॉन्फ्रेंस होंगी या कुछ होगा वो बताता रहूंगा आपको, ठीक है।